Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ शाम की चाय के साथ खाया जाने वाला बहुत ही टेस्टी और आसान से snacks की रेसिपी। तो आज बनाएँगे Chilli Cheese Corn Toast की रेसिपी, जिसे बनाना आसान तो है ही, साथ साथ ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। चलिए देखते हैं मैंने किस तरीके से बनाया है। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने बड़ा सा मिक्सिंग बोल ले लिया है और यहाँ पर जो ये मैंने स्वीट कॉर्न लिए हैं, एक कप स्वीट कॉर्न है जिसे मैंने चार से पाँच मिनट के करीब बॉयल कर लिया था। करने के बाद पानी निकाल दिया और इसे मैंने डाल दिया एक मिक्सिंग बोल में। इसके बाद यहाँ पर डाल रही हूँ मैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च यहाँ पर आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसके बाद डालेंगे कुछ मसाले। तो इसके साथ यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मैं काली मिर्च का पाउडर एक चौथाई चम्मच। साथ ही साथ इसमें ऐड कर देंगे ऑरिगेनो। आप मिक्स हर्ब डाल सकते हैं, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मैं चिली फ्लेक्स। तो यहाँ पर ये ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर मैंने ये नमक भी ऐड कर दिया है। साथ ही साथ यहाँ पर मैं चार से पाँच टेबल स्पून के करीब ये ग्रेटेड चीज़ इसमें मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पर आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसे ग्रेट करके लेना है। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने डाल दिया है पाँच से छः टेबल स्पून के करीब मेयोनीज़ और इसे अच्छे से मिला देना है सभी चीज़ों को। तो ये जो हमारा मिक्सचर है टोस्ट का, ये तैयार हो जाएगा और इसे मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर इसे और भी ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए शेजवान सॉस एक चम्मच ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने इसे नहीं बनाया है, बिल्कुल प्लेन बनाएंगे। और यहाँ पर ले लिया है मैंने तीन ब्रेड के स्लाइस और इस पे लगाना है हमें बटर। तो सारे ब्रेड पे अच्छे से हम बटर लगा देंगे। तो यहाँ पर ये सभी पे ब्रेड पे बटर लगा के मैं तैयार कर लेती हूँ पहले। और जितनी भी मैंने चीज़ें ली हैं वो आप अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकते हैं। एक कप मैंने यहाँ पर बॉयल्ड स्वीट कॉर्न लिया था और यहाँ पर तीन ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। आप अपनी ज़रूरत के अनुसार जितनी भी चाहें आप ले सकते हैं। इसके बाद जो मिक्सचर तैयार किया था हमने वो इस, इसके ऊपर लगा देंगे। तो अच्छे से स्प्रेड करना है सभी चीज़ों को। तो सबसे पहले मैं तीनों ब्रेड पे अच्छे से इसे डिवाइड करके रख देती हूँ, जिससे कि हम इक्वली सभी को फैला देंगे, किसी में कम किसी में ज़्यादा नहीं होगा। तो इस तरीके से मैंने रख दिया है जो भी मिक्सचर था पूरा पूरा। इसके बाद पूरे ब्रेड पे इसे अच्छे से फैला देना है। तो यहाँ पर स्पैचुला से मैं इसे अच्छे से फैला देती हूँ। फैला देने के बाद इसके ऊपर हम दोबारा से थोड़ी सी चीज़ और ऐड करेंगे, जिससे कि और भी ज़्यादा ये यमी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ये थोड़े से चीज़ और लिए हैं और ये इस पर लगा देती हूँ मैं। तो यहाँ पर सभी ब्रेड पे मैंने ये चीज़ लगा दी है और अभी से हमें बेक करना है तीन से चार मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसे पैन में बनाने वाली हूँ। चीज़ लगा देने के बाद इसके ऊपर मैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो भी इस पर स्प्रिंकल कर दे रही हूँ, जिससे कि और भी ज़्यादा ये टेस्टी हो जाएगा। साथ ही साथ ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर ये सभी चीज़ें मैंने लगा दी है और ये जो हमारा कॉर्न चीज़ टोस्ट है बिल्कुल तैयार हो गया है बेक करने के लिए। तो बेक करने के लिए मैंने गैस पर एक तवा रख दिया है और फ्लेम को बिल्कुल लो रखा हुआ है। लो फ्लेम पे ही हमें इसे सेकना है ताकि जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। थोड़ा सा हम बटर लगा देंगे तवे पे, क्योंकि हमने बटर ऊपर की तरफ लगाया है, ब्रेड में नीचे की तरफ नहीं लगाया है।
नीचे की तरफ़ के लिए हम यहाँ पर तवे पे ब्रेड बटर लगाएँगे, जिससे कि ये बहुत अच्छे से सिक जाएगा क्रिस्पी सा। तो यहाँ पर एक एक करके मैं तीनों जो ब्रेड के टोस्ट है हमने बना के रखे हुए हैं, यहाँ पर मैं रख देती हूँ। एक साथ ही सेक लेती हूँ मैं तीनों को। अगर आप चाहें तो एक एक करके भी सेक सकते हैं। अगर आप माइक्रोवेव में सेक रहे हैं तो भी आप इसे सेक सकते हैं। तो तीन से चार मिनट में माइक्रोवेव में भी आराम से सिक जाएगा और तवे पर भी तीन से चार मिनट में सिक जाएगा। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे यहाँ पर इसे पकाना है जिससे कि ब्रेड हमारी जलेगी नहीं और क्रिस्पी हो जाएगी, अच्छे से क्रिस्प होगी। तो कवर कर देते हैं ताकि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारे ये ब्रेड टोस्ट हैं बिल्कुल तैयार हो चुके हैं, चीज़ अच्छे से पक गई है और यहाँ पर ये बिल्कुल तैयार है। तो सर्व करते हैं इसे। तो सबसे पहले इसे कट करना है। तो यहाँ पर इसे निकालती हूँ मैं चॉपिंग बोर्ड पे और देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है। और इसे बनाने में मुझे बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा। तो इसे आप कभी भी छोटी मोटी भूख लगी हो या फिर शाम की चाय के साथ या फिर में अगर कोई छोटी मोटी पार्टी हो तब भी इसे आप बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसे आप कैसे भी पीसेस में इसे कट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इस जैसे सैंडविच कट करते हैं बिल्कुल वैसे ही मैं इसे कट करके तैयार कर लेती हूँ। आप इसे मनचाहे शेप में भी कट कर सकते हैं जैसा भी आप चाहें, और इसे आप सुबह के ब्रेकफास्ट में लंच बॉक्स के लिए तैयार कर सकते हैं, शाम की चाय के लिए, और कभी भी जब छोटी मोटी भूख लगी हो तभी बना सकते हैं। और देख सकते हैं इसका बैक साइड भी बहुत अच्छे से सिका है, बिल्कुल भी जला नहीं है। तो इस तरीके से आप ये कॉर्न चीज़ टोस्ट बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। बिल्कुल पाँच से सात मिनट में बनने वाली रेसिपी है। और मेरे साथ कमेंट करके भी शेयर कीजिए रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.